नमस्कार दोस्तों, मैं सिवाने तिवारी आप सब का स्वागत करते हूं अपने चैनल आई एंटी टुंटी सिवानी में फर्च पर बैठ कर खाना खाने से मिलते हैं गजब के फायदे जान जाएंगे तो कभी नहीं खाएंगे डाइनिंग टेबल में बैठ कर खाना दोस्तों बीडियो शुरू करने से पहले आप लोग इसे एक छोटी सी रिक्वेश्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबा दें जिससे हमारी नोटिफिकेस्ट आप तक पहुंच सके अच्छी सेहत के लिए पहुष्टिक भोजन ही नहीं उसका सही तरीके से सेवन करना भी जरूरी होता है लोग अक्सर भोजन करने के लिए डाइनिंग टेवल का इस्तेमाल करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं पहर्स पर बैटकर खाना खाने से सरीर को कई गजब के लाव मिलते है दोस्तो ऐसे ही कई फायदों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं पहर्श पर बैटकर भोजन करना अपने पाचन तंत्र को दुरुस्त बनाए रखने का एक आयरुवेदिक तरीका है हर्स पर बैठ कर भोजन करने के लिए बेक्ति को सुखासन पर बैठना चाहिए हर्स पर बैठ कर खाना खाते समय आप सिर्फ खाना ही नहीं खा रहे होते हैं बल्कि इस तरह खाना खाते समय आप एक आसन की मुद्रा में बैठे होते हैं। ये मुद्रा बेक्ति का मनसांत बनाये रखने के साथ रीड की हड़ी को भी आराम पहुचाती है। फर्स पर बैठ कर खाना खाते समय बेक्ति पाचन की वस्था में होता है। जिसकी वज़ा से पाचन रस सरीर में बेतर तरीके से अपना काम कर पाता है। पेट की मासपेशियां गत्सील बनती है। जिससे वज़न को पचाने में सहायता मिलती है। इस मुद्रा में बैठ कर खाना खाने से पीट के निचले हिस्से की मासपेशियों और पेट के आसपास की मासपेशियों में खिचाव पैदा होता है। जिससे असहिस्ता और सिकायत में आराम मिलता है फर्स पर बैट कर खाना खाने से वजन को संतुलित रखने में भी मदद मिलती है माना जाता है कि जब परिवार के सभी सदस से एक साथ मिलकर फर्स पर बैट कर खाना खाते हैं तो उनके संबद्धे भी मजबूत बनते हैं फर्स पर बैट कर खाना खाने से बाड़ी पोस्चर बेतर होता है और ब्यक्तित्मी निखार आता है फर्स पर बैट कर खाना खाने से ब्लेट सर्कूलेशन बेतर होता है जो दिल क की सेहत के लिए जरूरी है तो दोस्तों मेरे द्वारादी के जानकारी आपको पसंद आई होते वीडियो को लाइक सेर और सस्क्राइब करें जे हिंद जे भारत